हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो आज हम शुरू करते हैं UPPCS के लिए जो घटना चक्र हम लोगों ने सीरीज चलाई है। आज हम इंडियन ज्योग्राफी में पढ़ेंगे प्रपात और झीलें। क्या पढ़ेंगे आज हम? प्रपात और झीलें। ये लगभग 19 या 20वां लेक्चर होगा। बाकी वीडियोस अगर अभी तक आप लोगों ने नहीं देखी है तो चैनल पर जाइए, प्लेलिस्ट में चेकआउट कीजिए और वहाँ पर जो है कि सारी वीडियोस डाली जा रही हैं, मॉडर्न हिस्ट्री, साथ ही साथ जो है कि science, Indian polity, Indian geography. इसके बाद हम एनवायरनमेंट को भी लेकर आएंगे और भी चीज़ों को हम जल्दी से कवर करेंगे। तो चलिए आज शुरू करते हैं हम। आज का हमारा जो चैप्टर होगा वो होगा प्रपात और झीलें। तो इस पर हम कुछ नोट्स पढ़ देते हैं। लिखा है, जलप्रपात शब्द से साधारणतः पानी के संकलित रूप से गिरने का बोध होता है, यानी कि पानी जब कुछ इस तरीके से एक साथ जो कि कुछ गिरता है तो इस पूरे एरिया को हम क्या कहते हैं, जलप्रपात या झरना भी कह देते हैं। जलप्रपातों की उत्पत्ति प्राकृतिक और कृत्रिम दोनों तरीके से होती है। अगर कहीं से कोई नदी बह रही है, अचानक उसने पहाड़ों को काटा और नीचे घाटी में अगर गिर रही है तो वो प्राकृतिक तरीके से जलप्रपात होगा। और कहीं कहीं पर जो बांध बना के जो है कि जलों को गिराया जाता है, टूरिस्ट डेवलप किया जाता है टूरिस्ट प्लेस के रूप में, तो वो कृत्रिम होता है। प्राकृतिक जलप्रपात बहुतः क्या होते हैं, पर्वतीय क्षेत्रों में। मैंने ये तो कहा कि अधिक से अधिक पर्वत के क्षेत्रों में मिलेंगे क्योंकि वहाँ भूतल का उतार चढ़ाव अधिक होता है। भारत के अधिकांश जलप्रपात दक्षिण भारत में पाए जाते हैं। वर्ल्ड वाटरफॉल्स डेटाबेस के अनुसार चौड़ाई की दृष्टि से भारत का जो सबसे बड़ा जलप्रपात है वो है जोग जल-, जलप्रपात, जिसको हम गरसुप्पा जलप्रपात भी कहते हैं, और ये कर्नाटक में है, शरावती नदी पर अवस्थित है। भारत में आयतन की दृष्टि से अगर हम बात करेंगे तो सबसे बड़ा जलप्रपात कावेरी नदी पर शिव समुद्रम जलप्रपात है। अब प्रश्न उठता है कि आयतन वाला याद करें या चौड़ाई वाला, तो देखेंगे हम प्रश्न जब हम इसके सॉल्व करेंगे तो प्रश्न के आधार पर हम उसके उत्तर को देंगे। तो आपको फिलहाल तो ये दोनों ही नाम याद रखने होंगे। यह जलप्रपात कर्नाटक राज्य में स्थित है, यानी शिव समुद्रम भी कर्नाटक में है और जोग जो है जलप्रपात वो भी कर्नाटक में है। सेकंड आता है हुंडरू जलप्रपात, जो झारखंड राज्य में रांची से लगभग 45 किलोमीटर दूर सुवर्ण रेखा या स्वर्ण रेखा नदी पर स्थित है। और कपिल धारा जलप्रपात मेरे दोस्तों ये मध्य प्रदेश के नवसृजित जिले अनूपपुर में नर्मदा नदी पर है। तो कपिल धारा जो जलप्रपात है वो किस पर है? नर्मदा नदी पर है। वहीं चित्रकूट जलप्रपात, ये यूपी में चित्रकूट वाला जगह नहीं है, ये बल्कि छत्तीसगढ़ में चित्रकूट नाम से जो है कि है और राज्य के बस्तर जिले में जगदलपुर के पास इंद्रावती नदी पर स्थित है। किस पे? इंद्रावती नदी पर। इसे भारत का नियाग्रा जलप्रपात के रूप में भी संज्ञा दी गई है। किसको? चित्रकूट जलप्रपात को। इंपॉर्टेंट है। दूध सागर जलप्रपात पश्चिमी घाट गोवा में स्थित है। यह गोवा और कर्नाटक की सीमा पर जो मांडवी नदी बहती है उसी पर स्थित है यह दूध सागर जलप्रपात। वहीं धुआंधार जलप्रपात भी मध्य प्रदेश में नर्मदा नदी पर स्थित है, जबलपुर में। और इससे पहले अभी हमने एक और जलप्रपात पढ़ा था जो नर्मदा नदी पे था, उसका नाम था कपिलधारा। कपिलधारा और धुआंधार ये दोनों ही नर्मदा नदी पर मध्य प्रदेश पर हैं।
पूर्वोत्तर भारत की बात करेंगे यानी कि नॉर्थ ईस्ट के जोन में, तो नोहाकाली कई जलप्रपात जो मेघालय राज्य में स्थित है और वहीं विश्व जलप्रपात डेटाबेस के अनुसार जो कर्नाटक राज्य में कुंचिकल प्रपात है, इसकी ऊंचाई 600 फीट बताई गई है। ठीक है, और इस माप के आधार पर अब यह भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात है। कैसा है? सबसे ऊंचा जलप्रपात कुंचिकल। तो हमने देखे जितने भी तीन जो है कि सबसे बड़े बड़े देखे, कुंचिकल देखा, शिव समुद्रम देखा, जोग जलप्रपात देखा, ये तीनों ही कर्नाटक राज्य में हैं। पूर्व में विश्व जलप्रपात डेटाबेस के अनुसार कुंचिकल को भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात माना जाता था। आगे हम देख लेते हैं वहीं पे, अब यहाँ पर देखिए, अब जो है एक और लेटेस्ट डेटा आया और अतः विश्व जलप्रपात डेटाबेस की वर्तमान स्थिति के अनुसार भारत का जो सबसे ऊंचा जलप्रपात होगा वो नोहकालिकई मेघालय में है और अनेक आधिकारिक स्रोतों के अनुसार अभी भी भारत का सर्वाधिक ऊंचा जलप्रपात कुंचिकल को माना जाता है। आगे देखते हैं हम लोग, महाराष्ट्र राज्य के सतारा जिले के आधिकारिक वेबसाइट के अनुसार भामली वजराई जलप्रपात को भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात माना जाता है। इसकी ऊंचाई 1840 है। तो ये अलग-अलग स्तर पे जो है कि होते हैं। अब हम प्रश्न जब देखेंगे तो वहाँ देखेंगे कि आयोग ने किसको सबसे ऊंचा माना है। अभी तो हम बस जगह देख रहे हैं, जैसे वेम्बनाड जो झील होती है तो वेम्बनाड केरल की सबसे बड़ी लैगून झील है और केरल के कोट्टायम, अलपुजा, एर्नाकुलम, वेम्बनाड ये सभी जो है कि जिले जिलों से वेम्बनाड लैगून घिरा हुआ है। चिल्का लैगून भारत के ओडिशा राज्य में महानदी के मुहाने के समीप खारे पानी की लैगून झील है और चिल्का हमारे भारत की सबसे बड़ी लैगून झील है और यह किस नदी के मुहाने पर है? महानदी के। वहीं पूर्वी तट पर स्थित भारत की सबसे बड़ी तटीय लैगून झील भी इसको माना जाता है चिल्का को। पूर्वी तट का मतलब क्या हो गया मेरे प्यारे दोस्तों? ये होता है पूर्वी तट। ये जो आपका होता है आंध्र प्रदेश, पश्चिम बंगाल, ओडिशा, तमिलनाडु, तो इस वाले तट पर कुछ इस जगह पे जो है कि आपको देखने को ये मिलेगी। साथ ही यह जो है कि भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है। तो कैसी झील है? खारे पानी की। ऐसा क्यों? क्योंकि लैगून क्या होता है, तो लैगून आप समझ लीजिए, जब यहाँ पर जो पृथ्वी का जो ये खंड होता है यानी स्थल खंड, जब यहाँ पर समुद्र का जल भी घुसने लग जाए और नदी का जल भी मिलता है तो समुद्र का जल कैसा होता है? खारा होता है। इसी को लैगून भी कहा जाता है। इसीलिए यह सबसे बड़ी खारे पानी की झील भी बन जाती है। अब हम देखते हैं ओडिशा तट को भौगोलिक दृष्टि से उत्तरी सरकार तट कहा जाता है। चिल्का झील की अधिकतम लंबाई पैंसठ किलोमीटर है और साथ ही साथ वुलर झील की अगर हम बात करें तो ये जम्मू कश्मीर में स्थित भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है। जम्मू कश्मीर में, लद्दाख में नहीं, जम्मू कश्मीर में, क्योंकि अब जम्मू कश्मीर और लद्दाख दोनों अलग-अलग एक केंद्र शासित प्रदेश बन चुके हैं, तो उत्तर भी हमारे अलग-अलग होने चाहिए। तो वुलर झील आपको सबसे बड़ी मीठे पानी की झील जम्मू कश्मीर में, वहीं सबसे बड़ी खारे पानी की झील चिल्का ओडिशा में है। वुलर झील झेलम नदी पर निर्मित गोखुर झील का एक उदाहरण है। गोखुर झील का मतलब क्या होता है? कुछ इस तरीके से जब नदी कुछ इस तरीके से बहते हुए आती है और कुछ इस तरीके से जो है कि मिल जाती है ऐसे, तो ये वाला जो एरिया होता है ये गाय के पैर की तरह लगता है, इसलिए इसको गोखुर झील भी कह दिया जाता है।
वहीं डल झील, जहाँ शिकारा बहुत अधिक चलाए जाते हैं, नाव के बने होते हैं, तो डल झील हमारे श्रीनगर में है। जितने भी लोग टूरिस्ट घूमने जाते हैं तो डल झील का ज़रूर आनंद उठाते हैं और यह भी एक मीठे पानी की झील है। वहीं पेरियार झील को अगर हम देखें तो पेरियार जो है एक कृत्रिम झील है, लेकिन यह लैगून झील नहीं है। और पेरियार झील पेरियार नदी से जल को प्राप्त करती है और यह पेरियार कहाँ है? केरल में है। पुलिकट झील की बात करेंगे तो पुलिकट झील तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश की राज्यों की सीमाओं पर कोरोमंडल तट पर स्थित खारे पानी की एक लैगून झील है। ठीक है, खारे पानी की कैसी एक लैगून झील है। आगे सबसे इंपॉर्टेंट एक पॉइंट बनता है, लोकटक झील की अगर हम बात करें तो ये नॉर्थ ईस्ट में मणिपुर राज्य में स्थित ताजे पानी की झील है और यह मीठे पानी की पूर्वोत्तर भारत की सबसे बड़ी मीठी झील है। अगर हम बात करें पूरे भारत की मीठे पानी की झील सबसे बड़ी कौन सी है, तो अभी हमने पढ़ा वुलर झील जम्मू कश्मीर में। लेकिन अगर हम कहें कि नॉर्थ ईस्ट के राज्यों में सबसे बड़ी झील कौन सी मीठे पानी की, तो लोकटक झील है। और इसी लोकटक झील पर केबुल लामजाओ नाम का एक नेशनल पार्क यानी राष्ट्रीय पार्क भी है जो तैरता हुआ होता है। सांभर झील की बात करेंगे तो ये जयपुर शहर है और जयपुर शहर में होते हुए निकलती है और सांभर झील से ही सबसे अधिक मात्रा में हम नमक भी जो है कि प्राप्त करते हैं। इसकी एक और विशेषता है, सांभर झील भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की अंतर्देशी झील है। कैसी झील है? अंतर्देशी, यानी कि यह एक ही राज्य या एक ही जो है कि, अ, मतलब क्षेत्र में सीमित रह जाती है। जैसे हमने लूनी झील को पढ़ा था, वो भी अंतःप्रवाही क्षेत्र की झील नदी थी, अ, लूनी नदी, क्योंकि वो किसी सागर से नहीं मिलती थी। सरी श्रीहरिकोटा द्वीप पुलिकट झील को बंगाल की खाड़ी से अलग करता है। आगे देखते हैं कोलेरू झील के बारे में, तो कोलेरू झील ये वो सारी झीलें हैं मेरे दोस्तों जो एग्जाम में पूछी गई हैं और आज भी ये एग्जाम्स में मिलान करने के लिए आती हैं। ये बहुत ही महत्वपूर्ण सारी की सारी झीलें अभी तक हम पढ़ रहे हैं। कोलेरू झील आंध्र प्रदेश में मीठे पानी की झील है। पुष्कर झील की बात करेंगे तो राजस्थान के अजमेर जिले में स्थित एक कृत्रिम झील है, ठीक है। और वहीं लूनी नदी की अगर हम बात करेंगे तो ये जो है कि पुष्कर झील, ये लूनी नदी के शीर्ष पर ही एक बनाया गया बांध के रूप में है। रूपकुंड झील की बात करेंगे तो इसको रहस्यमयी झील भी कहा जाता है रूपकुंड झील को, और यह झील भारत के उत्तराखंड राज्य में स्थित एक हिम झील है। कौन सी? रूपकुंड झील। तो ये रूपकुंड या जो रहस्यमय झील है ये उत्तराखंड में पाई जाती है। वहीं हमारे यूपी स्पेशल में फुलहर झील को हमें याद रखना है क्योंकि ये पीलीभीत में होती है फुलहर झील, पीलीभीत जिले में, और यहीं से हमारी गोमती नदी निकलती है जिसपे आपके लखनऊ और सीतापुर मतलब लखनऊ और जौनपुर जैसे जो है कि प्रमुख शहर स्थापित हैं। कौन? फुलहर झील पर। आगे देख लेते हैं केरल राज्य में जो अष्टमुडी झील है ये भी केरल राज्य की एक कोलम जिले में एक लैगून या कयाल झील है और अष्टमुडी का अर्थ होता है आठ शाखाएँ, यानी इसकी कुछ आठ शाखाएँ होंगी। और रामसर समझौते के तहत इसको एक अंतर्राष्ट्रीय महत्व की आर्द्र भूमि भी घोषित किया गया अष्टमुडी झील को, जो केरल राज्य में स्थित है।
चलिए आगे देख लेते हैं, और भी बहुत सारी ऐसी हैं। तो हम यहाँ पर देखते हैं एक और झील हैदराबाद शहर के लिए। हैदराबाद शहर हुसैन सागर एवं उस्मान सागर नामक दो झीलों पर स्थित है। वहीं हिमाचल प्रदेश में रेणुका झील एवं नाको झील भी स्थित है और रेणुका झील भी एक रामसर साइट है जो कृत्रिम रामसर साइट के रूप में जानी जाती है। तो आइए अब हम यहाँ पे कुछ जलप्रपात पढ़ेंगे और वो किन नदियों पर हैं और वो किन राज्यों में स्थापित हैं। यहाँ से हम फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन याद कर लेंगे। देखिए, जोग जलप्रपात या गरसोप्पा जलप्रपात या जोगादा जलप्रपात या महात्मा गांधी जलप्रपात भी इसी का नाम है। यह शरावती नदी पर पाया जाता है कर्नाटक राज्य में। शिव समुद्रम जलप्रपात यह कावेरी पर है और यह भी कर्नाटक में होते हैं। हुंडरू जलप्रपात यह सुवर्ण रेखा पर है और यह रांची झारखंड में होता है। कपिल धारा जलप्रपात और धुआंधार जलप्रपात ये दोनों ही नर्मदा नदी पर हैं और ये दोनों ही मध्य प्रदेश में हैं, हमें ये याद रखना है। चित्रकूट जलप्रपात जिसको भारत का नियाग्रा जलप्रपात के रूप से तुलना की जाती है, यह इंद्रावती नदी पर छत्तीसगढ़ में है। कौन से राज्य में? छत्तीसगढ़ में है। आगे हम दूध सागर की बात करते हैं तो दूध सागर जलप्रपात मांडवी नदी पर है जो गोवा और कर्नाटक की सीमा पर है। वहीं अगर हम और भी इम्पोर्टेंट देखते हैं नॉर्थ ईस्ट की, तो नोहकाली कई जो है कि नोहकाली कई जो ये मेघालय में स्थित है। और भी कुछ इस तरीके की इंपॉर्टेंट अगर हम देखेंगे तो देखिए ये तो हमने पढ़ ही लिया दुग्ध धारा और कपिल धारा, ये जो है कि आपकी नर्मदा पर है। चूलिया जलप्रपात ये इंपॉर्टेंट है मेरे दोस्तों, चूलिया जलप्रपात आपका चंबल नदी पर राजस्थान में है। कहाँ पर है? चंबल नदी पर राजस्थान में है। अच्छा, कुछ झील देख लीजिए। साला झील आपकी अरुणाचल प्रदेश में आती है, बड़खल झील आपकी हरियाणा में आती है, कालीवेली झील आपके तमिलनाडु में आती है। चिंता मत करिए मेरे दोस्तों, इस पे अभी बहुत सारे प्रश्न आप करेंगे तो आपको सब याद हो जाएगा। देखिए वेम्बनाड और अष्टमुडी झील ये केरल राज्य में स्थित है। चिल्का झील ये ओडिशा राज्य में स्थित है। वूलर या मानसबल झील ये जम्मू और कश्मीर में है। डल झील आपकी श्रीनगर जम्मू कश्मीर में। पेरियार झील केरल में है। पुलिकट झील आपके तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश में है। कोलेरू झील आपके आंध्र प्रदेश में है, ये भी जो है कि। और लोकटक झील की बात करेंगे तो ये मणिपुर में है। सांभर झील राजस्थान में है। पुष्कर झील यह भी अजमेर राजस्थान में। राजसमंद, नक्की डिडवाना और उदय सागर यह तीनों ही राजस्थान में। सूरजकुंड हरियाणा में, क्योंकि सूरजकुंड का मेला भी लगता है। रूपकुंड नहीं, रूपकुंड जो है कि उत्तराखंड में, जिसको रहस्यमयी झील के रूप में हमने पढ़ा था। ये देखिए रूपकुंड उत्तराखंड में, इसी को हम रहस्यमयी झील भी कहते हैं। फुलहर झील जो हमारे यूपी के पीलीभीत में है। चंदुपी, चपनाला और हाफलांग ये असम में है। चेम्बरक्कम ये तमिलनाडु में। हुसैन सागर और उस्मान सागर ये हैदराबाद तेलंगाना में, क्योंकि हैदराबाद इसी पर बसा हुआ है। आगे देखते हैं, अब इससे संबंधित कुछ प्रश्नों को हम सॉल्व करेंगे।
पहला प्रश्न दिया हुआ है कि हुंडरू जलप्रपात किस पर स्थित है? तो हमने पढ़ा था सुवर्ण रेखा जलप्रपात पर है, यानी सुवर्ण रेखा नदी जो है कि इस पर जो है कि यह पाया जाता है, वो भी झारखंड में। कहाँ पे? झारखंड। दूसरा है किस नदी पर शिव समुद्रम जलप्रपात पाया जाता है? तो यह आपकी कावेरी नदी पर है और यह कहाँ पे है? कर्नाटक में पाया जाता है। यह कहाँ पे है? कर्नाटक में। और अगले प्रश्न को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री लिख रहा है कौन सा सही सुमेलित नहीं है। यहाँ ध्यान देना है कि सही सुमेलित नहीं है। और ये देख लीजिए आप, UPPCS Pre में ऐसे ऐसे प्रश्न पूछे गए हैं 2021 में। हुंडरू जलप्रपात स्वर्ण रेखा पे बिल्कुल सही, चचाई जलप्रपात बीहड़ नदी पर यह भी सही है, धुआंधार जलप्रपात हमने पढ़ा नर्मदा नदी पर यह भी सही है, बूढ़ा घाट जलप्रपात यह कांची नदी पर यह नहीं है सही, ये नहीं सही है क्योंकि जो बूढ़ा घाट जलप्रपात है ये आपका झारखंड में बूढ़ा नदी पर ही स्थित है। किस पे स्थित है? बूढ़ा नदी पर। अगला पूछा जा रहा है जलप्रपात और नदी, इसको मिलान करना है। तो दूध सागर जलप्रपात हमने पढ़ा है किस पे है? यह आपके दूध सागर, अच्छा दुग्ध सागर था, कोई बात नहीं। डुडुमा है, गोकाक है और जोग है। अगर हमें जोग का ही पता है, जोग जलप्रपात या शरावती जलप्रपात, तो आप इसको देख सकते हैं कि ये डी का थ्री, और जैसे ही आप डी का थ्री देखेंगे तो आपको यहाँ पे दो ऑप्शन देखने को मिल रहा है, या तो ये या तो फिर ये। तो देखिए और भी हम इसका मिलान कर लेते हैं। तो दूध सागर जो है कि जलप्रपात मांडवी पे है, जो गोवा और कर्नाटक पे है, ठीक है। और डुडुमा जो है कि आपका घाट प्रभा नदी पर है, सॉरी डुडुमा आपका मच्छकुंड पे है, और जो गोकाक है ये आपका घाट प्रभा पे है, और जोग हमने तो बता ही दिया शरावती पर है। तो इस तरीके से इसका सही जवाब हो जाएगा ए वाला, चार दो एक तीन। आइए यहाँ से मिला लेते हैं। दूध सागर मांडवी यानी कर्नाटक और गोवा की सीमा पर है, डुडुमा मच्छकुंड कोरापुट उड़ीसा में, गोकाक घाट प्रभा बेलगांव कर्नाटक में, जोग शरावती और कर्नाटक। अगला पूछा जा रहा है कि कौन से युग्म सही सुमेलित हैं। तो कपिल धारा जलप्रपात गोदावरी नदी पे गलत, ये तो नर्मदा पे है। जोग जलप्रपात शरावती पे यह भी सही है। शिव समुद्रम जलप्रपात कर्नाटक कावेरी में यह भी सही है। तो बी ऑप्शन इस करेक्ट हो गया क्योंकि दो और तीन दोनों ही सही हैं। कपिल धारा जलप्रपात गोदावरी नहीं बल्कि नर्मदा पे है। किस पे है? नर्मदा पे, यह हमने पढ़ा था। क्वेश्चन नंबर छः हम देखते हैं। क्वेश्चन नंबर छः है कौन सा जलप्रपात नर्मदा नदी पर नहीं है? तो देखिए भेड़ा घाट का जलप्रपात भी है, कपिल धारा भी है, दुग्ध धारा भी है, लेकिन भालकुंड नहीं है। भालकुंड जो है कि आपका ये नहीं है, ये राहतगढ़ के बिना के निकट बीना नदी पर स्थित है। किस पर है? बीना नदी पर स्थित है। बाकी सभी जलप्रपात नर्मदा नदी पर स्थित है। भारत का सबसे बड़ा जलप्रपात जोग प्रपात जो है वो किस नदी पर है, यह पूछ लिया गया सीधे, तो शरावती नदी पर है और ये कहाँ पर है? कर्नाटक में। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर एट, भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात। अब देखिए यहाँ पे जोग जलप्रपात भी है और कुंचिकल जलप्रपात भी है, और UPPCS Pre 2018 का ये प्रश्न है। तो आइए अब हम इसको देखते हैं कि आयोग ने क्या लिखा है। देखिए विगत वर्षों में उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा पूछे गए प्रश्नों में भी भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात कुंचिकल को ही माना गया है, तो आपको भी कुंचिकल को ही लगाना होगा।
क्वेश्चन नंबर नाइन, भारत में निम्न झरनों में सबसे सर्वाधिक ऊंचाई वाला झरना फिर कौन सा आ गया? वही सेम प्रश्न, जोग या कुंचिकल। तो सही जवाब हम आयोग के अकॉर्डिंग तो हम कुंचिकल, क्योंकि हमें यूपी पीसीएस का देना है तो उसके आंसर की वही रहेगी, आप इस पर निश्चिंत रहें। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? शिव समुद्रम हमने पढ़ा कावेरी पर है, चूलिया जलप्रपात चंबल पर है, जोग जलप्रपात कृष्णा ये गलत है, ये तो शरावती पर है, धुआंधार नर्मदा पे है, तो सी ऑप्शन इज करेक्ट हो गया। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, निम्नलिखित में से कौन से जलप्रपात नदी युग्म सुमेलित नहीं है? हुंडरू स्वर्ण रेखा पर है, दसोंग कांची पर है, जोन्हा राड़ू पे है और लोध बरा-, बराकर पे है। ये गलत है, ये झारखंड स्पेशल है, इसमें आप चिंता ना करें, उत्तर प्रदेश में ऐसे प्रश्न नहीं पूछे जाएंगे। झारखंड का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? तो बूढ़ा घाट। कौन सा है? बूढ़ा घाट। अगला प्रश्न है आपका, अमृत धारा जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? हसदो नदी पर है। किस पे है मेरे दोस्तों? हसदो पर है। अगला प्रश्न आपसे पूछ रहा है, भारत के किस जलप्रपात को लोकप्रिय रूप से नियाग्रा जलप्रपात के तौर पे भी जाना जाता है? तो चित्रकूट जलप्रपात को जो है कि नियाग्रा जलप्रपात के रूप में जाना जाता है और यह छत्तीसगढ़ में पाया जाता है, यूपी में नहीं, छत्तीसगढ़ में। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, चित्रकोट या चित्रकूट जलप्रपात निम्नलिखित में से किस नदी पर? तो हमने पढ़ा था इंद्रावती नदी पर छत्तीसगढ़ में चित्रकूट जलप्रपात है, जिसको भारत का नियाग्रा भी कहता है। ये चित्रकोट लिखा हुआ है, जबकि होना चाहिए चित्रकूट जो है, तो ये बस्तर जिले में है। ध्यान देना, ये बस्तर जिले, जो छत्तीसगढ़ का बस्तर जिला है, उस पर इंद्रावती नदी में यह पाया जाता है। अगला प्रश्न है, भारत के निम्न जलप्रपातों में से कौन गोवा में स्थित है? तो मांडवी नदी पर जो है कि दूध सागर जलप्रपात मांडवी नदी पर स्थित है। भेड़ा घाट पर कौन सा जलप्रपात स्थित है? तो हमने पढ़ा था धुआंधार, जो कि जबलपुर में नर्मदा नदी पर स्थित है। मध्य प्रदेश में धुआंधार जलप्रपात भेड़ा घाट पर स्थित है और यह जबलपुर जिले में स्थित है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, निम्नलिखित में से कुंचिकल जलप्रपात की सही ऊंचाई कौन सी है? तो 455 मीटर इसकी सही ऊंचाई है, जो कुंचिकल जलप्रपात के बारे में पूछा गया। और याद रखिएगा, आयोग के अनुसार कुंचिकल को ही सबसे ऊंची जलप्रपात माना जाता है हमेशा आंसर में, तो आपको भी वही लगाना है। वेम्बनाड झील है, केरल में है ये। वेम्बनाड झील कहाँ होती है? केरल की सबसे बड़ी झील है ये। अगला प्रश्न है, कौन सा एक लैगून नहीं है? तो चिल्का भी लैगून है, अष्टमुडी भी लैगून है, पेरियार झील भी लैगून है, सॉरी पुलिकट भी, लेकिन पेरियार झील जो है कि लैगून झील नहीं है, बल्कि ये अंत अपवाही क्षेत्र की झील है, यानी ये केरल के अंदर ही बहती है और ये ये कृत्रिम झील का उदाहरण भी कह सकते हो, लैगून नहीं है क्योंकि इसमें समुद्र का पानी नहीं मिलता है। अब अगला प्रश्न है UPPCS Pre 2021 का कि भारतवर्ष की खारे पानी की सबसे बड़ी झील। तो मैंने बताया आपको कि जो चिल्का झील है वो खारे पानी की सबसे बड़ी झील है और वहीं वूलर झील जो है वो मीठे पानी की सबसे बड़ी झील है। कौन सी झील है? मीठे पानी की सबसे बड़ी झील। सांभर झील आपके राजस्थान में पाई जाती है, लोनार झील आपके महाराष्ट्र में पाई जाएगी।
अगला प्रश्न है, चिल्का झील जहाँ स्थित है वह कौन सा तट है? आप देख सकते हैं पांच बार ये लगभग एग्जाम में पूछा गया है। तो ये उत्तरी सरकार तट है, क्योंकि ओडिशा में उत्तरी सरकार तट कहा जाता है इस क्षेत्र को जहाँ पे चिल्का की झील बहती है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है, भारत के पूर्वी तट पर स्थित सबसे बड़ी लैगून झील कौन सी है? तो भाई चिल्का हो जाएगी। पूर्वी तट का मतलब हो गया कुछ इस वाले तट पे, यहाँ पे पूछा जा रहा है ओडिशा के पास, तो यही सबसे बड़ी झील हो जाएगी। आइए इसको भी देख लेते हैं। कोलेरू झील हमने पढ़ा है, यह मीठे पानी की झील है और यह गोदावरी एवं कृष्णा नदियों के बीच में स्थित है। आंध्र प्रदेश राज्य में स्थित यह एक रामसर स्थल भी है, क्योंकि इसको रामसर का दर्जा भी दिया गया है। अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, कौन सी जोड़ी झील और राज्य सही सुमेलित है? तो लोकटक देखिए मणिपुर में यह बात सही है, डिडवाना आपके राजस्थान में, उदय सागर भी राजस्थान में, कोलेरू आपके आंध्र प्रदेश में होती, तो ये भी गलत, यह भी गलत, यह भी गलत, तो केवल एक सही है, लोकटक झील मणिपुर में है, जिस पर केबुल लामजाओ नाम का तैरता हुआ राष्ट्रीय पार्क भी स्थापित है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है, कौन दो भारतीय राज्यों की साझेदारी वाली झील है? तो पुलिकट झील है, क्योंकि ये आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु की सीमा पर पाई जाती है। आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु की सीमा पर स्थित है कोले पुलिकट झील, जबकि कोलेरू झील आपके आंध्र प्रदेश में, चिलिका ओडिशा में है और लोनार महाराष्ट्र में। ये किसी भी सीमा के साथ साझा नहीं करती हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है, भारत के किस राज्य में फुलहर झील है? तो हमने तो पढ़ा है कि भाई उत्तर प्रदेश के प्यारे से पीलीभीत जिले में है, तो हम यहाँ पे उत्तर क्या लगाएंगे कि उत्तर प्रदेश में जो है कि पीलीभीत जिले में है यह फुलहर झील। अगला प्रश्न देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, कौन सुमेलित नहीं है? वेम्बनाड झील केरल में है, लोकटक झील मेघालय नहीं मणिपुर में है, डल झील कश्मीर में है, पुलिकट झील आंध्र प्रदेश तमिलनाडु की सीमा पर है। तो बी ऑप्शन गलत हो गया, क्योंकि लोकटक झील मेघालय नहीं बल्कि मणिपुर में है। अगला प्रश्न पूछा जा रहा है कौन सही सुमेलित है? लोनार झील मध्य प्रदेश गलत, ये तो महाराष्ट्र में है। नक्की झील गुजरात, यह भी गलत। कोलेरू झील आंध्र प्रदेश, यह बिल्कुल सही है और आपसे सही पूछा जा रहा है। पुलिकट झील केरल नहीं है बल्कि यह तो आपके किसमें, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु की सीमा पर है। अगला प्रश्न है, भारत की निम्न झीलों में से कौन असम में अवस्थित है? तो असम की अगर बात कर रहे हैं तो चपनाला, क्योंकि आपकी जो कोलेरू झील है वो तो आंध्र प्रदेश में स्थित है। अगला प्रश्न है, किसको रहस्यमयी झील कहा जाता है? तो मैंने बताया था कि रहस्यमयी झील रूपकुंड झील को कहा जाता है, जो आपके उत्तराखंड में देखने को मिलेगी हमें रूपकुंड झील। देखिए सी ऑप्शन इज करेक्ट हो गया और ये रूपकुंड झील को ही रहस्यमयी झील कहते हैं और ये उत्तराखंड राज्य में स्थित है। अगला प्रश्न है, भारत की निम्न झीलों में से कौन जम्मू कश्मीर में अवस्थित है? जम्मू कश्मीर में अंचार झील स्थित है, क्योंकि फुलहर आपके यूपी में है, कोलेरू आपके आंध्र प्रदेश में और हमीरसर झील जो है, हमीरसर झील गुजरात में आती है। ये कहाँ पे है? गुजरात में, इसलिए अंचार झील वहाँ पे है। अगला प्रश्न है, सूची फर्स्ट और सूची सेकंड को मिलाना है। तो देखिए अष्टमुडी आपकी केरल हो जाएगी, पुलिकट आपकी तमिलनाडु हो जाएगी, रूपकुंड आपकी उत्तराखंड हो जाएगी और सूरजकुंड आपका हरियाणा हो जाएगा। और इसी झील के किनारे सूरजकुंड का मेला भी लगता है।
अगले प्रश्न को देखते हैं, बर्फ से ढकी झील घेपन स्थित है कहाँ पे? हिमाचल प्रदेश में। कहाँ पे स्थित है ये? हिमाचल प्रदेश में। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है, कयाल क्या होते हैं? कयाल केरल के लैगून झीलों को कहा जाता है कयाल। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है, कौन सी एक कृत्रिम झील है? तो कोडाई कनाल तमिलनाडु, कोलेरू नेचुरल झील है, नैनीताल भी एक नेचुरल झील है और रेणुका भी नेचुरल झील है। तो आप देख सकते हैं कोडाई कनाल जो है कि ये I S pre 2018 में पूछा गया, कोडाई कनाल ये पहाड़ियों के पास तमिलनाडु के में कृत्रिम झील का निर्माण किया गया है, ताज़े पानी की झील होती है। अगला आपका प्रश्न है, यहाँ पे फिर से मिलान करने के लिए दिया हुआ है, तो देखते हैं हम इसके मिलान को डायरेक्ट यहाँ पे। साला झील की बात करेंगे तो साला आपका कहाँ मिलेगा? अरुणाचल प्रदेश में मिलेगा। बड़खल कहाँ मिलेगी? फरीदाबाद हरियाणा में। लोकटक झील मणिपुर में। कालीवेली झील ये आपके तमिलनाडु में है। तो ये हो गया इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट पूछ रहा है कौन भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है? तो मैंने बताया था वुलर झील जम्मू कश्मीर में पाई जाती है, ये सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है। और जबकि आपकी जो चिल्का झील है वो खारे पानी की सबसे बड़ी झील है। अब पूर्वोत्तर भारत की सबसे बड़ी जो मीठे पानी की झील है ये आप लोगों को कमेंट बॉक्स में बताना है। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है, कौन सा सही सुमेलित नहीं है? सही सुमेलित नहीं है। हिमाचल प्रदेश का मणिकर्ण, ओडिशा का तप्तपानी, महाराष्ट्र का ब्रजेश्वरी, गुजरात का नारायणी। नारायणी यहाँ पे सही सुमेलित नहीं है क्योंकि गर्म झरने यानी कि इनसे गर्म पानी गिरता है थोड़ा सा, तो ये गुजरात का नारायणी नहीं है यहाँ पर। अगला प्रश्न है, भारत के संदर्भ में डिडवाना, कुचामन, सरगोल, खाटू किन के नाम है? अगर आपको डिडवाना का नाम याद हो तो ये झीलों के नाम है। ये समुद्र लवण झील क्यों लिख रहा है? क्योंकि ये आपके राजस्थान में पाई जाती है। तो डिडवाना कहाँ पे है? एक झील है राजस्थान में। चलिए अगला चैप्टर है आपका जलवायु, लेकिन हम उसको पढ़ेंगे अगली वीडियो में। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.